नमस्कार, जय हिंद। Itihas vimarsh की इस YouTube चैनल पर एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। साथियों, आज हम इस विमर्श में एक ऐसी लुप्त होती परंपरा के बारे में चर्चा करने जा रहे हैं जो अब गाय बगाही देखी जा सकती है। आज से लगभग 15-20 वर्ष पहले यह परंपरा सामान्य तौर पर देखी जा सकती थी। हम Itihas vimarsh में इसी प्रकार की कई सारे पारंपरिक, ऐतिहासिक और सांस्कृतिक महत्व के विषयों को उठाते रहेंगे और उठाते रहे हैं। आज इसी संदर्भ में मैं विशेष रूप से चर्चा करने उपस्थित हुआ हूं टेसू के खेल की। टेसू, आपने कई बार कहावतों में सुना होगा कि लोग व्यंग में एक दूसरे को टेसू कहकर उपहास उड़ाते हैं। दोस्तों, टेसू एक ऐसा वीर योद्धा था जो महाभारत के बाद से काफी प्रचलित रहा, उसे काफी मान्यता मिली, समाज में काफी लोक मान्यता मिली। एक तरह से वह लोक देवता के रूप में प्रचलित हुए। आज इस एपिसोड में मैं आपको टेसू और झेंझी इन दो के विषय में चर्चा करूंगा। आप इस वीडियो को पूरा देखें और वीडियो देखकर समझें कि भारत में किस तरह से हमारे को सांस्कृतिक, अ, संबंधों को संजो के रखा गया, किस तरह से हमें पारंपरिक इन उत्सवों के माध्यम से जोड़े रखा गया, जिससे हम अपनी संस्कृति से जुड़े रहें, अपने कल्चर को समझें और अपनी परंपराओं को समझ सकें। आज की नई पीढ़ी को इस वीडियो को पूरा जरूर देखना चाहिए। तो चलिए बात करते हैं टेसू और झेंझी उत्सव की। टेसू और झेंझी के विवाह की एक लोक परंपरा है जो सदियों से चली आ रही है। विशेष रूप से ग्वालियर चंबल संभाग के कुछ जिलों में, बुंदेलखंड के कुछ क्षेत्रों में, ब्रज क्षेत्र में और राजस्थान के कुछ जिलों में इस प्रथा का प्रचलन आज भी देखा जा सकता है। आधुनिक होते इस दौर में ऐसी लोक परंपराएं अब विस्मृत होती जा रही हैं। आज हम इस वीडियो में इसी विस्मृत होती लोक परंपरा के जीवंत स्वरूप की चर्चा करेंगे। आपसे निवेदन यही है कि आप अंत तक बने रहें इस वीडियो में और ऐसी विलुप्त होती लोक परंपराओं के संबंध में अपनों से भी इस वीडियो को साझा अवश्य करें।
टेसू और झेंझी खेलने की परंपरा कब शुरू हुई और इसके पीछे क्या लॉजिक रहा, यह यक्ष प्रश्न आज भी है। किंतु कुछ एक लोक परंपराएँ ऐसी हैं जिनके लिए तर्क वितर्क के मकड़ जाल से बचे रहने में ही आनंद आता है। इस वीडियो को बनाते समय झेंझी खेल रही एक बच्ची नेहा से हमने जब इस परंपरा के बारे में जानना चाहा तो उसने बताया।
ये टेसू और सांझी का परंपरागत खेल है। इसमें टेसू की और सांझी की शादी की जाती है। ये नौमी वाले दिन से शुरू होता है और शरद पूर्णिमा वाले दिन तक चलता है। शरद पूर्णिमा वाले दिन इनकी शादी की जाती है। तो जो इनकी शादी होती है उसमें वो सात फेरे नहीं होते, सात फेरे, छठवें फेरे से सातवें फेरे पर टेसू को फोड़ दिया जाता है। और ये क्यों होता है, ये नहीं पता। ये एक परंपरागत खेल है जो बहुत सालों से चलता हुआ आ रहा है, पर अब इसे लोग कम खेलते हैं।
जनश्रुतियों के अनुसार टेसू की कहानी महाभारत काल के बाद से ही प्रचलन में रही है। टेसू और झेंझी की कहानी एक ऐसी अधूरी प्रेम कहानी है जिसे परवान चढ़ने से पहले ही मिटना पड़ा। पांडवों में महाबली भीम और हिडंबा का पौत्र व घटोत्कच के पुत्र बर्बरीक की यादों को ही टेसू उत्सव के रूप में मनाया जाता है। बर्बरीक एक महाशक्तिशाली योद्धा था। उसने तपस्या करके शिव, विष्णु और अग्निदेव से अपने लिए वरदान प्राप्त किए। इन वरदानों में उन्हें तीन शक्तिशाली तीर प्राप्त हुए, साथ ही अजेय होने का भी वरदान मिला। और यह वरदान मिला कि वह यदि किसी हारती हुई सेना की ओर से युद्ध लड़ेगा तो वह सेना कभी भी हारेगी नहीं। बर्बरीक महाभारत का युद्ध देखने जा रहे थे। तब उनकी माँ ने उनसे कहा कि बेटा, जो पक्ष हारता दिखे उसकी ओर से ही युद्ध में सम्मिलित होना। रास्ते में बर्बरीक को झेंझी मिली, जिसे देखकर उनके मन में उससे विवाह करने की मंशा जागृत हुई। उन्होंने झेंझी को वचन दिया कि युद्ध समाप्ति के बाद वह झेंझी से विवाह कर लेगा। बर्बरीक ने मां को दिए वचन के अनुसार हारती हुई कौरव सेना की ओर से युद्ध लड़ने का विचार किया। जब श्री कृष्ण को यह पता चला तो उन्होंने बर्बरीक को पांडवों के साथ उसके रिश्ते की बात बतलाते हुए उसे पांडवों के विरुद्ध युद्ध न करने की बात कही, लेकिन बर्बरीक नहीं माना। अतः श्री कृष्ण की अवज्ञा करने पर उन्होंने अपने सुदर्शन चक्र से बर्बरीक का सिर धड़ से अलग कर दिया। जब भीम को बर्बरीक के बारे में पता चला तो उन्होंने श्री कृष्ण से उसे जीवन देने के लिए निवेदन किया। बर्बरीक ने श्री कृष्ण से महाभारत युद्ध को अंत तक देखने की बात कही। तब श्री कृष्ण ने उसके तीनों तीरों को आधार बनाकर उसका सिर उन तीरों पर रख दिया और एक पेड़ पर जाकर उसे स्थापित कर दिया, जिससे वह महाभारत का उस पूरा युद्ध देख सके, वह पूरा युद्ध देख सके। श्री कृष्ण ने बर्बरीक को यह वरदान भी दिया कि कलयुग में लोग उसे श्री कृष्ण के नाम से ही जानेंगे और वह हारों का सहारा बनेगा। तब से ही बर्बरीक को खाटू श्याम जी के नाम से जाना जाता है। वे अपने भक्तों का सहारा बनते हैं। आज भी हम राजस्थान में खाटू श्याम जी के दर्शनों के लिए जाते हैं और वहां एक ही नारा लगाया जाता है, हारे का सहारा खाटू श्याम हमारा। तीन सिर, तीन तीरों पर सिर रखने की वजह से ही टेसू को बांस की तीन डंडियों पर सिर रखकर तैयार किया जाता है। उसका धड़ नहीं होता, केवल मुखौटा और हाथ होते हैं। बच्चे समूह में टेसू गीत गाकर सभी से नेग मांगते हैं।
दही वड़ा दद्दा भैया अटन्नी दद्दा सौ नोट
दही वड़ा में पन्नी अटन्नी में कोट ये तू मेरा रसिया मुदा मुदा तक गयो।
मुँह दतिया जलिया का।
रोटी खाई बेसन से, पानी पिया कीच को, दद्दा बीच को। दिल्ली पतंग से निकली पतंग, सौ सौ मोती एक रंग, एक रंग मन मार लिया, चल घोड़े सलाम किया, मारूंगा भाई मारूंगा, दिल्ली का पुकारूंगा, दिल्ली के आकार जो चल पड़े चूल्हे दियो, चूल्हा मांगे सौ सौ नोट, एक नोट कोटा, जेठानी का सोटा, सोटा का ताल में, जेठानी के हाल में।
टेसू उत्सव दशहरे से लेकर शरद पूर्णिमा तक मनाया जाता है। प्रायः इस खेल को बच्चे खेलते हैं, कहीं-कहीं युवा भी इस खेल का हिस्सा बन जाते हैं और टेसू गाकर नेग मांगते हैं। इसी प्रकार झेंझी एक मटकी में कई सारे छेद करके उसके अंदर थोड़ा सा अनाज रखकर और दीपक जलाकर सांझ के अंधेरे में खेला जाता है। यह एक ऐसा खेल है जिसे बच्चियां खेलती हैं। मटकी के मुख को कपड़े से ढक दिया जाता है और फिर कई तरह के गीत, मंगल गीत गाकर बच्चियां झेंझी खेलती हैं और नेग मांगती हैं। घर घर जाकर वो सभी से नेग भी मांगती हैं। इसे शारदीय नवरात्र के पहले दिन से ही लड़कियां खेलती हैं और मां गौरी की आराधना करती हैं।
मेरी माटी को नाम बदसियारी मैं तो
झेंझी और टेसू से पहले कुंवार माह के पितृपक्ष के 16 दिन सुअटा खेलकर झेंझी और टेसू उत्सव के विवाह की तैयारी चलती है। यहाँ भी कुछ कथाएं और हैं, उन कथाओं में कई सारी कथाएं इससे संबंधित हैं। उनके संदर्भ में ही ये 16 दिन का एक विवाह उत्सव मनाया जाता है और विवाह की तैयारियों के लिए काम किया जाता है। शरद पूर्णिमा के दिन झेंझी व टेसू का विवाह रचाया जाता है, लेकिन तीसरे फेरे के बाद ही टेसू व झेंझी के प्रतीकों को नष्ट कर किसी बहते जल में प्रभावित कर दिया जाता है, उसे प्रवाहित कर दिया जाता है। ऐसा इसलिए क्योंकि बर्बरीक व झेंझी का भी विवाह कभी संपन्न नहीं हो सका था, इसलिए अंततः उन्हें जल समाधि लेनी पड़ी थी। टेसू झेंझी के विवाह उत्सव को सभी लोग मिलकर मनाते हैं। नेक चलन की पारंपरिक व्यवस्थाएं भी उसी तरह पूरी की जाती हैं जैसे एक सामान्य विवाह में की जाती हैं। कहीं-कहीं बड़े स्तर पर भी टेसू की बारात निकाली जाती है और खाने पीने को भी मिलजुल कर किया जाता है। आइए सुनते हैं झेंझी व टेसू के विवाह उत्सव की कुछ सजीव झलकियों को, जो अब धीरे-धीरे विलुप्त होती जा रही हैं। ऐसी लोक परंपराएं आज के दौर में तेज भागती हुई जिंदगी में कहीं लुप्त होती जा रही हैं, जिनसे सभी लोग मिलजुल कर रहने, खेलने, खाने और संस्कारों को भी भुलाते जा रहे हैं। टेसू और झेंझी का खेल लोक परंपरा व संस्कृति के साथ साथ वीर बर्बरीक के समाज के प्रति समर्पण की यादों को भी ताजा बनाए रखता है। यदि आपने भी टेसू या झेंझी का खेल अपने बचपन में खेला है तो कमेंट्स बॉक्स में जाकर अपने अनुभव साझा करें। साथ ही बताएं कि Itihas vimarsh का यह एपिसोड आपको कैसा लगा।
तो दोस्तों, आज हमने टेसू और झेंझी के विवाह के संदर्भ में Itihas vimarsh में यह महत्वपूर्ण जानकारी देखी। इस तरह की कई सारी और जानकारियों को हम Itihas vimarsh में समय-समय पर लाते रहते हैं और आपके साथ साझा करते हैं। आपसे निवेदन यही है कि यदि आप अभी तक Itihas vimarsh से जुड़े नहीं हैं तो ऐसी ही महत्वपूर्ण चर्चाओं के लिए आप Itihas vimarsh को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन पर जाएं और ऑल के ऑप्शन पर जाएं, जिससे इस चैनल के माध्यम से समय-समय पर हम जो चर्चा करते हैं, चाहे वो एनएसएस से संबंधित हो, न्यू एजुकेशन पॉलिसी से संबंधित हो, इतिहास विषय से संबंधित हो, रिसर्च से संबंधित हो, पर्यटन से संबंधित हो, इन तमाम प्रकार के विषयों को हम Itihas vimarsh में समय-समय पर उठाते हैं। आप सभी का प्यार भी बराबर मिल रहा है। आप लगातार अपने कमेंट्स के माध्यम से उन विषयों पर चर्चा करते हैं। आप इस Itihas vimarsh से जुड़े रहें, साथ ही साथ अपने मित्रों के साथ इस चैनल पर जो हम कार्यक्रम समय-समय पर लाते हैं उन्हें शेयर भी करें, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग उसका लाभ उठा सकें। आपने ये वीडियो पूरा देखा, आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। जय हिंद।